जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरी की पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं, एग्जाम से लेकर रनिंग और मेडिकल की पूरी ssc gd की जो पूरी की पूरी प्रोसेस होती है उसके बारे में। दोस्तों आपने कई छोटे छोटे वीडियो देखे होंगे जैसे एग्जाम से रिलेटेड और physical से रिलेटेड मेरे भी और मेडिकल से रिलेटेड, लेकिन ये ऑल इन वन है। इस वीडियो के बाद में आपको एग्ज़ाम या physical या मेडिकल से संबंधित कोई भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। दोस्तों पूरी की पूरी प्रोसेस फॉर्म भरने से लेके आखिरी मेरिट तक की पूरी की पूरी sscgd की जो प्रोसेस होती है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपके इसके बाद में कोई भी sscgd से रिगार्डिंग यानी इसकी जो प्रोसेस है उससे रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट ना रहे। दोस्तों सबसे पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर दोस्तों आप भी तैयारी करें sscgd की, अगर आपको मेडिकल में डर है तो मेडिकल के लिए मेरा दूसरा चैनल है commando physical tips, उसका लिंक नीचे आप जाके उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। उस पर मैं मेडिकल से संबंधित ओनली मेडिकल मेडिकल के जो पॉइंट होते हैं या physical से संबंधित पॉइंट है उन पर विशेष टिप्स देता हूँ, जिनको फॉलो करने से आपको मेडिकल में काफ़ी मदद मिलेगी या physical में काफ़ी मदद मिलेगी। दोस्तों अब बात करते हैं sscgd की पूरी प्रोसेस पर। तो क्या क्या होता है इसकी प्रोसेस में, सबसे पहले बता दो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है इसकी नोटिफिकेशन आने वाली है। नोटिफिकेशन आने के बाद जैसे इसकी नोटिफिकेशन आएगी आप फॉर्म में अप्लाई करोगे। फॉर्म में अप्लाई करने के बाद में आपको पता है आपका एडमिट कार्ड आएगा। सबसे पहले इसमें होता है एग्ज़ाम। दोस्तों इसका एग्ज़ाम हो दो अगस्त से पच्चीस अगस्त के बीच में बताया जा रहा है, यानी काफ़ी शिफ्ट होती है इसके एग्ज़ाम में, मतलब आपका किसी भी डेट को आ सकता है। इसका जो एग्ज़ाम का जो आपका एडमिट कार्ड आता है वो आता है अल्फ़ाबेट के आधार पर, मतलब आपके फादर के अल्फ़ाबेट के आधार पर इसका एडमिट कार्ड आता है। यानी आपके जो फादर है उनके, एक चीज़ और मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप मान लो दो भाई हो तो आप ज़रूर sscgd में, या दो बहन बहन भाई हो तो भी sscgd में अप्लाई करना, क्योंकि आपका जो एडमिट कार्ड आएगा वो आपके फादर के अल्फ़ाबेट के नाम से आएगा, तो मतलब आपकी सीटें पास पास ही रहेगी एग्ज़ाम टाइम में। ठीक है, हो सकता है कि आपकी एक के बाद ही सीट हो सेम ही, क्योंकि अल्फ़ाबेट यानी फादर के अल्फ़ाबेट पे इसका डिपेंड करता है आपका एडमिट कार्ड। जैसे ही आपका एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम को तो आपको पता है दोस्तों, एग्ज़ाम में आपको कम से कम इसको फाइट करने के लिए अस्सी नंबर लाने होंगे। ऐसे नहीं मिनिमम नंबर ये नहीं बता रहा, अगर आपको मेरिट में आना है तो कम से कम आपको अस्सी प्लस स्कोर करना होगा। अस्सी प्लस स्कोर करने से आपका फ़ायदा ये है कि अगर नॉर्मलाइजेशन होता है पाँच छः नंबर भी अगर आपके बढ़ते हैं तो आपका नंबर आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, नहीं तो अस्सी से नीचे आप नहीं सोच सकते कि आपका नंबर आएगा। इसलिए आपकी तैयारी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आपके नंबर कितने हैं, अस्सी। दोस्तों अब बात करते हैं इसके, जैसे आपके एग्ज़ाम ख़त्म होते हैं दो अगस्त के, तो उसके अगले तीन महीने बाद यानी दो से तीन महीने के बाद में आपका होगा physical. दोस्तों physical में इसके क्या क्या होता है इसके बारे में अगर बात करें तो लड़कों के लिए पाँच किलोमीटर की रनिंग होती है चौबीस मिनट के समय में, यानी चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर रनिंग, कछुआ रनिंग है, हर कोई कर देगा। इसके लिए आपको ज़्यादा चिंतित नहीं होना। एग्जाम में आपके अच्छे नंबर आएंगे तो गारंटी मेरी आप पाँच किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में कर दोगे। अभी आपको रनिंग की तैयारी नहीं करनी है, तो यानी चौबीस मिनट में आपको कितनी करनी है रनिंग, पाँच किलोमीटर लड़कों के लिए। चेस्ट आपका होना चाहिए अस्सी से पचासी, यानी एट्टी टू एट्टी फाइव, और ये नॉर्मल लड़कों का हो जाता है। चेस्ट के लिए भी कोई टेंशन नहीं, आपको पेपर देने के बाद में आपको तीन महीने मिलेंगे, एक्सरसाइज करिए दबा के, वो चैनल पे मैं बताऊंगा आपको कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी, उससे आपका चेस्ट भी ग्रो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपका मिनिमम वेट होना चाहिए कितना, लड़कों का पैंतालीस के जी मिनिमम वेट होना चाहिए। हाइट आपकी होनी चाहिए एक सौ सत्तर सेमी, ठीक है। एस सी, ओ बी सी और जनरल के लिए एस टी को हाइट में छूट दी जाती है दोस्तों। अब बात करें लड़कियों की तो सोलह सौ मीटर की रनिंग आठ मिनट तीस सेकंड का समय, यानी बहुत ही अच्छा समय दे देते हैं आपको। आठ मिनट तीस सेकंड का समय बहुत समय होता है सोलह सौ मीटर की रनिंग के लिए, हर कोई लड़की कर लेगी। लड़कियों का चेस्ट मेजरमेंट नहीं होता है। उसके बाद उनकी हाइट होती है, तो लड़कियों के लिए जो height S S C G D में वो एक सौ सत्तावन सेमी, यानी एक सौ सत्तावन सेमी आपकी हाइट होनी चाहिए। एस टी की लड़कियों के लिए एक सौ बावन सेमी हाइट होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपका वेट मिनिमम आपका, यानी कम से कम अगर वेट आपका तो चालीस के जी आप में वेट होना चाहिए। ये इसका फिजिकल का क्राइटेरिया। उसी टाइम आपके होते हैं डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, यानी जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो उसी समय वेरिफिकेशन होंगे, चाहे आपका आय प्रमाण पत्र है, चाहे आपका ओ बी सी प्रमाण पत्र है, जितने भी आपके जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट है, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप जो आरक्षण लेते हो उससे वो, या जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनका वेरिफिकेशन कब होगा, आपके फिजिकल के समय ही उसका वेरिफिकेशन होगा। तो जो नहीं बनाए वो बाद में भी बना सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। फॉर्म अप्लाई करने के बाद भी बना सकते हो सर्टिफिकेट, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कब होंगे, आपके फिजिकल के टाइम। उसके बाद में जैसे आपका मान लो फिजिकल, ये कम से कम दो से तीन महीने की प्रक्रिया, फिजिकल बहुत लंबा चलता है, हर रोज़ कुछ लिमिटेड लड़कों को बुलाते हैं हर जगह, तो दो महीने के आसपास इसके फिजिकल में समय लग जाता है दोस्तों। और फिजिकल फाइट करने के बाद में फिर इसकी एक मेरिट और आती है, जैसे एग्जाम फाइट करने के बाद मेरिट आती है, फिर एक मेरिट आती है फिजिकल फाइट करने के बाद में। फिर जो फिजिकल फाइट करने के बाद में मैं आपको बता दूं, इसके में फॉर्म भरे जाएंगे, लगभग अस्सी लाख के आसपास फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। एग्जाम में बैठने वालों की संख्या पैंतालीस से पचास लाख के बीच में होती है इसके। और उसके बाद में जो फिजिकल के लिए जो बच्चे फाइट करते हैं एग्जाम को, वो चार से पाँच लाख, उसमें से कुछ फिजिकल में रह जाते हैं। फिर तीसरा पड़ाव मेडिकल के लिए लगभग डेढ़ लाख के आसपास इसमें बच्चे बचते हैं। पिछली वैकेंसी में साठ हज़ार की वैकेंसी रही थी, मेडिकल के लिए डेढ़ लाख के आसपास बच्चे बचे थे और मेडिकल फिट होकर एक लाख नौ हज़ार बच्चे बचे थे। तो यानी फिर मेरिट रही थी एक बटा दो, यानी दो में से एक को सीट मिली थी, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि इसके बाद में फिजिकल हो जाने के बाद में जैसे ही आपका फिजिकल ख़त्म होता है, उसके दो या तीन महीने बाद में आपकी फिर से मेरिट आएगी। उस मेरिट में क्या होगा, वो बच्चों की मेरिट आएगी जो मेडिकल के लिए क्वालिफाई कर गए, ठीक है। तो जो बच्चे मेडिकल के लिए क्वालिफाई कर गए फिर उनको एडमिट कार्ड आएंगे, फिर उनकी मेडिकल जांच होगी। मेडिकल में आपको बता दिया हूँ दोस्तों, इसके मेडिकल के बारे में मैंने काफ़ी वीडियो भी बना दी है। जो मेरा commando physical tips channel है उस पर भी विशेष स्पेशली पूरा का पूरा डिटेल में वीडियो बना रखा है कि कौन से पार्ट की किस प्रकार से मेडिकल होता है, पूरा प्रैक्टिकल के साथ भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ उस पर। तो आपको मैं बता दूँगा किस प्रकार से किस पार्ट का मेडिकल होता है। फिर भी मेडिकल में आपको मैं मुख्य मुख्य अगर चीज़ें बता दूँ तो आर्मी से मेडिकल इसका थोड़ा सा कम होता है, थोड़ा सा मतलब थोड़ी सी इसमें छूट मिल जाती है आपको आर्मी के मेडिकल के बजाय, क्योंकि आर्मी के मेडिकल में बहुत सारे ऐसे पॉइंट है जिनमें आपको छूट नहीं दी जाती, लेकिन इसमें दी जाती है। जैसे एक तो फ्लैट फुट हो गया, नोकनी में भी इसमें आर्मी की तरह चेंज चेक नहीं होता है, केयरिंग एंगल भी इसमें आर्मी की तरह चेक नहीं होता है। तो फिर इसका होता है मेडिकल। मेडिकल में आप सभी को पता है कि मेडिकल जो इसकी प्रोसेस है वो भी दो से तीन महीने के आसपास चलती है। फिर जिन बच्चों को मेडिकल में री मेडिकल मिल जाता है यानी पॉइंट मिल जाता है, उनको फिर तीस दिन का समय दिया जाता है। जैसे कईयों को टैटू है तो उनका कई बार पॉइंट दिया जाता है, कई बार नहीं भी दिया जाता। अगर दिया भी जाता है तो आपको तीस दिन का समय मिलता है, तो उसमें आप ठीक करा सकते हो। या आपका अंडरवेट ओवरवेट तो ये भी आप कम कर सकते हो। अगर आपका मान लो अंडरवेट है या ओवरवेट है उसको भी आप ठीक कर सकते हो, आपको तीस दिन का समय मिल जाता है। तो उसके बाद में होता है रीमेडिकल, और रीमेडिकल के लिए भी आपका समय लग जाता है दो से तीन महीना। यानी इस पूरी की पूरी S S C G D की जो प्रोसेस है उसमें आपका समय लगेगा दो से ढाई साल। ढाई साल बाद में आपकी जॉब लगेगी नहीं लगेगी उस दिन डिसाइड होगी। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ढाई साल का समय, ढाई से तीन साल लग जाते हैं, पिछले वैकेंसी में तीन लगे हैं। ढाई से तीन साल का जब समय लगता है तो इसीलिए अभी आपके पास में मौका, आपको इस प्रकार से तैयारी करनी है, ऐसी तैयारी करनी है कि ढाई साल बाद में रोना नहीं पड़े। क्योंकि दो ढाई साल बाद में आप सोचिए आपकी जीवन शैली कैसी हो जाएगी, आप कहाँ से कहाँ पहुँचोगे और आप किस प्रकार से मतलब एडजस्टमेंट करोगे उन चीज़ों के साथ। महंगाई देख रहे हो कितनी बड़ी बढ़ रही है दिन ब दिन, मतलब घर खर्चा चलाना ही बहुत मुश्किल हो रहा है। तो दोस्तों बहुत ही टूट के तैयारी करनी है और नंबर पक्का करना ही करना है कि ढाई साल बाद में तो मैं वर्दी पहनूंगा ही पहनूंगा, ये ठान के करना है। तो ये S S C G D की पूरी की जो पूरी जो प्रोसेस के बारे में काफ़ी बच्चे मेरे से पूछते हैं, तो ये पूरी की पूरी जो प्रोसेस है वो मैंने आपको अच्छे से बता दी है कि किस प्रकार से पूरी की पूरी प्रोसेस होती है S S C G D की। दोस्तों ये पूरी इसमें प्रोसेस रहती है। अब आपको क्या करना है, अभी एग्जाम पे फोकस करना है, एग्जाम के बाद में फिर physical पे फोकस करना है, physical के बाद में मेडिकल पे फोकस करना है। लेकिन ऐसा नहीं कि आप अभी आप physical और मेडिकल पे फोकस करो, ऐसा नहीं करना। अभी केवल आपको टूट कर एग्जाम की तैयारी करनी है, physical विजिकल आप फिट हो जाओगे, कोई टेंशन की बात नहीं है दोस्तों। तो जय हिंद, जय भारत।